हाउर फीक्स सैमसंग एस सिक्स हेंग और रिस्टार्ट प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों सुआगर अब सभी का तिकराच यूटुब चैनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग के डिवाइस पर हेंग और ठीक है सैमसंग का वो भी अगर हेंग हो जाते हैंग होने के बाद आपने आप रिस्टार्ट भी हो जाते तो यह किस तरीके का प्रॉब्लम है ठीक और आपको कैसे यह प्रॉब्लम फिक्स करना होगा आज के इस वीडियो पर मैं आपको सॉलुशन बताने वाला हूँ वीड करते हुए बेल आइकोन को क्लिक करें अगर आप उनलाइन पैसा कमाना चाहते तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्वीटर पर फोलो करके मेसेज करें तो चलिए दोस्तों वीडियो शुर टोसको डिलेट कीजिए ठीक है बहुत बड़ा एप्लिकेशन साब यूज करते तो उसका डेटा को क्लियर करके यूज कीजिए इस से आपका जो रहे में वह खाली होगा ठीक है और कोई भी दोस्तों डोकी बैट अपलिकेशन होगा उनको भी डिलेट कर दीजीगा बैट अ जैसे की कोई unknown website से install किया हुआ application ठीक है तो उनको delete कीजिए और अपने space को free आप कीजिए उसके बार my files पर जाए और यहाँ पर भी दोस्तों storage को free आप कीजिएगा ठीक है जब storage आपका 40-30% empty हो जाएगा तब आप अपनी mobile software को update करेंगे ठीक है mobile software अपडेट करेंगे mobile software update होने के साथ ही साथ आपका प्रॉब्लम सौर्फ हो जाएगा ठीक है तो hang और restart का जो issue है आप इसी तरीके से fix कर सकते हैं तो यह solution को आप follow करके देखे problem solve हो जाना चाहिए अगर solve हो जाता ही तो आच्छी बाद है अगर इसके बाद भी problem आते हैं तो आपको जाना है general management reset and then factory data reset ठीक है तो जितना भी मैंने आपको solution बताया दोस्तों उसी को follow किजिएगा तो आपका problem solve हो जाएगा आपको कोई भी डिक्कते बात में नहीं होगा ठीक है तो जो possible solution था मैंने आपको वही बताये तो आप भी उसी को follow कर लेना उमेद करते हैं आपको ये वीडियो पसने होगा thanks for watching